अगर भारत के पिछले इतिहास को पीछे मुड़कर देखा जाए तो नाम बदल की परंपरा स्पष्ट देखी जा सकती है। जो नया शासक आया उसने पहले जगह का नाम बदला है। ये सब तब हुआ जब भारत में राजशाही या बादशाही चलती थी। लेकिन क्या ऐसा करने से भारत का इतिहास बदला?भारत एक बहु -सांस्कृतिक देश है। इसमें सभी जाति, जनजाति, विभिन्न संस्कृतियों व धर्मों का समावेश है। प्रजातांत्रिक भारत में नाम बदल से क्या हमारी सांस्कृतिक ऐकता पर फर्क पड़ेगा? ये देखने की बात है। इधर अलीगढ़ का नाम बदल करने की कोशिश हो रही है। क्यों हो रही है नहीं पता। आइए अलीगढ़ को पीछे मुड़ देखने की कोशिश करते हैं।
अलीगढ़ का नाम लेते ही ताले याद आ जाते हैं। वैसे विश्व में अलीगढ़ की पहचान तालों और aligarh muslim university से ही है। अलीगढ़ की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि शायद इतनी महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन यह एक महत्वपूर्ण ऐतिहासिक कड़ी है जो इतिहास में निरंतरता बरकरार रखती है। कोल का उल्लेख इब्न बतूता ने आम के पेड़ों से घिरे एक अच्छे शहर के रूप में किया था। वन एट सदी से पहले तक अलीगढ़ कभी जंगल, झाड़ियों और पेड़ों से घिरा क्षेत्र हुआ करता था। कुछ प्राचीन ग्रंथों में पहले ये शहर कोल नाम से जाना जाता था। कोल एक जनजाति थी या किसी राक्षस का नाम था, नहीं पता। किंतु जनश्रुतियों के अनुसार कोल राक्षस के बलराम द्वारा मार डाले जाने के कारण शहर का नाम कोल पड़ा। एक अन्य मतानुसार कोल की स्थापना 372 ईस्वी में राजपूतों की डोर जनजाति द्वारा की गई थी। इसकी पुष्टि शहर के केंद्र में स्थित एक पुराने डोर के किले से की जा सकती है। महमूद गजनी के समय डोर का प्रमुख हरदत्त था। कोल कभी बौद्ध समुदाय का निवास स्थान भी था, क्योंकि जिस स्थान पर कोल का गढ़ था उस स्थान पर की गई खुदाई से बुद्ध की मूर्तियां और अन्य बौद्ध अवशेष पाए गए हैं। प्राप्त अवशेषों में एक बौद्ध मठ व एक हिंदू मंदिर भी था। 1194 ई में कुतुब उद्दीन ऐबक के समय कोल का किला भारत के सबसे प्रसिद्ध किलों में से एक था। हिसाम उद्दीन उल्बक कोल का पहला मुस्लिम गवर्नर था। अकबर और जहांगीर दोनों शिकार अभियानों पर कोल का दौरा किया करते थे। इब्राहिम लोधी के समय में उमर का पुत्र मुहम्मद कोल का गवर्नर था। उसने कोल में एक किला बनवाया और 1524-25 में अपने नाम पर शहर का नाम मुहम्मदगढ़ रखा। साबित खान जो फारुखसियार और मुहम्मद शाह के समय इस क्षेत्र का गवर्नर था।
उसने पुराने लोदी किले का पुनर्निर्माण कराया और शहर का नाम साबितगढ़ रखा। कोल के शासक बरगुजर राजा राव बहादुर सिंह थे। 1753 की शुरुआत में बरगुजर प्रमुख हिंदू मंदिरों के विनाश के खिलाफ उठे। 1753 में जाट शासक सूरजमल ने जयपुर के जय सिंह के संरक्षण में और मुस्लिम सेना ने कोयल के किले पर कब्जा कर लिया था। बरगुजर राजा बहादुर सिंह ने उनके अधीन एक अन्य किले से लड़ाई जारी रखी और लड़ते हुए मारे गए, जिसे घासेरा की लड़ाई के रूप में जाना जाता है। इसका नाम बदलकर रामगढ़ रखा गया और अंततः जब एक शिया कमांडर नजफ खान ने कोल पर कब्जा कर लिया तो उसने इसका वर्तमान नाम अलीगढ़ रख दिया।
1875 में सर सैयद अहमद खान ने अलीगढ़ में मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की। कॉलेज को ऑक्सफोर्ड और कैम्ब्रिज विश्वविद्यालयों के अनुरूप बनाया। बाद में 1920 में यह अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय बन गया। आज ये भारत की पाँच टॉप यूनिवर्सिटीज में शामिल है। इधर अलीगढ़ का नाम हरीगढ़ करने का प्रस्ताव है। क्या नाम बदल से इतिहास बदल जाएगा? ये देखने की बात होगी।